Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम अनु है। I hope you all are good. तो आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें हम बनाएंगे home made shampoo. वो इतना अच्छा बनेगा कि आप शॉक्ड रह जाएंगे। मैं आपको वीडियो में फुल डिटेल बताऊंगी कि शैम्पू को कैसे बनाना है, क्या करना है, पूरा अच्छे से समझाऊंगी जिससे आपको पता चल जाएगा और आप इजीली घर पे बना सकते हैं। जिससे इस शैम्पू से आपका hair growth भी होगा, hair fall भी रुकेगा और thick hair भी होंगे। ठीक है, तो आइए चलते हैं मेरी किचन में।
गाइस आप देख सकते हैं मैंने एक कटोरी रीठा, एक कटोरी शिकाकाई लिया है। जो ये गोल लड्डू हैं ये रीठा है, जो ये इमली की तरह है ये शिकाकाई है। हमने एक पतीले में गर्म पानी लेना है। अब उसके अंदर हमने ये दोनों चीज़ें डाल देनी है। इनको डालने के बाद आप इन्हें अच्छे से हैंड से भी अंदर कर दीजिएगा जिससे ये अच्छे से भीग जाएं और इन्हें रख दीजिए। सुबह उठकर देखेंगे तो ये अच्छे से घुले हुए होंगे और इसके अंदर ये गल गए होंगे। तो आप इनको क्या करना है, इनके जो छीलक हैं इन्हें निकाल देना है। आप छिलक नहीं, सॉरी, छिलक छील के इनके बीज निकाल देने हैं। बीज निकाल के बाद देखो मैं आपको रगड़ के दिखा रही हूँ हैंड पे कितनी अच्छी झाग आई है। ये जो झाग है यही हमारा शैम्पू है। तो आपने क्या करना है, इन सबको अच्छे से छील लेना है। छील के इनके बीज अलग करके रख देने हैं। बीज अलग रखने हैं, छिलक अलग रखने हैं। इसमें से देखो ब्लैक कलर के छोटे छोटे बीज नज़र निकलेंगे। इनको अलग करके आपने क्या करना है, सबको छील लेना है। सबको छीलने के बाद आपने देखेंगे जो मैंने इन सबको अलग कर लिया है, बीज अलग हो गए हैं, छिलक अलग हो गए हैं। अब हमने क्या करना है, इन्हें दोबारा से छिलक हैं जो इन्हें दोबारा पानी के अंदर डालना है और निचोड़ देना है। पानी के अंदर डाल के निचोड़ेंगे, इनका सारा रस उसके अंदर जो रस है वो सारा निकल के पतीले में स्टोर हो जाएगा। अब ये देखिए जो ये झाग है, झाग वाला पानी यही हमारा शैम्पू है। अब हम इसे एक बॉटल में स्टोर कर लेंगे। आप, मेरे पास एक बिस्लेरी की बॉटल थी, मैंने इस बिस्लेरी की बॉटल में इसे डाल दिया है। डालने के बाद इसे रख लीजिए, ये हमारा शैम्पू रेडी है।
मैंने पूरा डिटेल में बता दिया कि किस किस हिसाब से हम इस शैम्पू को बना सकते हैं और आप 15 डेज़ के लिए इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। ये ख़राब नहीं होगा बिल्कुल भी। आप इसे अपने हेयर्स में यूज़ कीजिए, बच्चों के हेयर्स में यूज़ कीजिए। आजकल छोटे छोटे बच्चों के भी बहुत ज़्यादा hair fall हो रहे हैं, ये उनके लिए भी बेनिफिशियल है। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। 15 डेज़ आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। आफ्टर 15 डेज़ आप इसे यूज़ यानी चेंज कर लीजिएगा। आप इसे वीक में वन टाइम यूज़ कीजिएगा। जैसे आप वीक में टू टाइम अगर शैम्पू करते हैं ना, तो वन टाइम इस शैम्पू से यूज़ कीजिएगा। सेकेंड सेकेंड टाइम अगर आपने वॉश करना है तो आप जो भी शैम्पू यूज़ करते हो उससे वॉश कर सकते हैं, क्योंकि इन शैम्पू से आपके हेयर से ऑयल पूरी तरह नहीं निकलता, तो थोड़े थोड़े ऑयल ही रह जाते हैं। इसलिए आप इसे वीक में वन टाइम यूज़ कीजिए। यूज़ करके मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपके हेयर में कुछ चेंजेस आए या नहीं आए, आपको शैम्पू कैसा लगा। Bye bye guys, love you so much.